कोई डॉट आए हैं। हाँ जी डॉट, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
नमस्कार सर।
हाँ जी, नमस्कार। जी, बताइए।
लास्ट टाइम भी हमारा बात हुआ था। अ, मैं अभी ये जानना चाहता हूँ कि अगर मुझे बुद्धिज्म के बारे में और ज़्यादा जानना है, तो कौन-सी बुक मुझे पढ़नी चाहिए?
ओके। देखिए, बुद्धिज़्म के बारे में जानना है तो मैं तो ये कहूँगा कि पहले अपना इतिहास जानिए। 2 चीज़ें हैं यहाँ पे अक्सर हाँ
वो आप मुझे लास्ट स्ट्रीम में मुझे बताए थे।
हाँ, 2 चीज़ें हैं यहाँ पे। एक लोग क्या करते हैं हमेशा ना धर्म खोजते हैं कि ये धर्म नहीं मानूँ तो वो धर्म मानूँ। तो लोग क्या करते हैं कि हमेशा सोचते हैं कि अब कहते हैं कि मैं तो hinduism हूँ, तो बुद्धिज़्म क्यों मानूँ, उसके बारे में क्यों जानूँ? वो धर्म के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। अब मेरा क्या कहना है कि आप धर्म-वर्म पहले तो छोड़ दीजिए, क्या है धर्म-वर्म। पहले आप ये सर्च कीजिए कि हमारा इतिहास था क्या? जब आपका इतिहास मिल जाएगा तो अपने आप को अपने इतिहास से जोड़िए क्योंकि इतिहास ही हमारे पुरखे हैं। जब वो हमारे पुरखे होंगे ना तो ये जो कल्पना हम लोग बैठा के दि- दिन-रात घूम रहे हैं कि ये हमारा धर्म है, ये कल्पना काल्पनिक चीज़ें हमारे ईश्वर, देवी-देवता वो सब हट जाएँगे ना। इतिहास हमारे पुरखों का है तो हम पुरखों से जुड़ जाएँगे उस इतिहास को हम संजोएँगे, उस उस विरासत को आगे बढ़ाएँगे, उस पर हम काम करेंगे, ये चीज़ हो जाएगी। फिर इसमें धर्म नाम की कोई चीज़ नहीं रहेगी और जहाँ तक बात आएगी धर्म की तो वो आप खुद ही समझ जाएँगे कि हम फिर कौन-से धर्म से थे, क्या हमारा इतिहास था। तो इतिहास से अपने आप को जोड़ना, उसमें अपने आप को खोजना ज़रूरी है। क्या इतिहास था? भारत का क्या इतिहास मिल रहा है? सोचिए बिहार जैसे स्टेट में 15% यादव लोग हैं, हैं कि नहीं हैं?
हाँ, है।
बिहार जैसे स्टेट में 15% सबसे बड़ी संख्या है ना 15% है कि नहीं है?
बराबर।
सबसे बड़ी संख्या है।
हाँ।
अच्छा बिहार तो गढ़ रहा है बुद्धिज़्म का, सम्राट अशोक का गढ़ रहा है वो, रहा है कि नहीं रहा है?
हाँ, बराबर।
है ना?
बराबर।
अब ज़रा सोचिए जब इतना बड़ा सम्राट जब वहाँ के जो पूरे भारत में या इवन ईरान तक जिनकी सरहदें बोलती थी, वो उस जगह से थे जहाँ पे आज भी सबसे ज़्यादा ग्वाला लोग रहते हैं और पूरे भारत में आप खोजेंगे तो ग्वाला लोगों की संख्या भी काफ़ी मात्रा में मिल जाएगी। अब ज़रा इस बात को सोचिए कि कौन से ऐसे एम्पायर थे और फिर बुद्धिज़्म वहाँ पे इतना फला-फूला क्यों? लगातार क्यों इतना फलता-फूलता चला गया? बुद्धा उसी जगह पर क्यों गए जहाँ पे बिहार में ही क्यों गए थे वो? क्यों इतना बड़ा गढ़ था? ये कभी सोचा है आपने? और उसका इम्पैक्ट तब वहाँ के जो ग्वाला होंगे उन पर क्या पड़ा था? ये कभी सोचा है आपने कि वहाँ के जो ग्वाला थे इतनी बड़ी संख्या थी, सुजाता भी ग्वाला थीं, तो क्या इम्पैक्ट पड़ा होगा वहाँ के धर्म पे ग्वाला लोगों के? वो फिर कौन-सा धर्म मानते होंगे इतिहास में, जब पूरा का पूरा बिहार ही बुद्धमय था। क्यों डॉट?
हाँ, मैं इस बारे में सोचता तो हूँ, जैसे बेसिकली तो मैं यूपी से बिलॉन्ग करता हूँ।
हुँ।
अ, मैं ये सोचता था कि हाँ।
हाँ, यूपी तो बड़ा गढ़ है ना। यूपी भी तो बहुत बड़ा गढ़ है ना बुद्धिज़्म का, सारनाथ से लेकर हुँ।
बराबर। हाँ, तो वही मैं सोच रहा था कि अगर बुद्ध भगवान पहले आए, तो ये हिंदू लोग उनको पता नहीं कौन-सा 9वाँ अवतार, 10वाँ अवतार बना के अ, उसमें भी कुछ ना कुछ मतलब उन्होंने गड़बड़ी कर दिया, कि मतलब इस धर्म को भी कुछ ना कुछ उन्होंने गलत साबित कर ही दिया उन्होंने और अपने धर्म को सर्वश्रेष्ठ बता के कि हम पहले आए और बुद्ध प- बाद में आए। जो कि मैं आपकी स्ट्रीम से और बाकी जगह से जो देखता हूँ, उससे मुझे ये पता चलता है कि बुद्ध धर्म पहले से था और अ, मतलब सनातन हिंदू धर्म बाद में आया। तो मेरा एक सवाल ये भी था कि मतलब अ, बुद्ध धर्म जैसे आपने कहा कि भगवान से ना जोड़ के एक अ, मैं समझ नहीं पाया एक्चुअली उसको ईश्वरवादी से नहीं जोड़ना है अपने को, बुद्ध धर्म को। तो मेरा ये एक सवाल था कि सर जी अ, बुद्ध धर्म के पहले भी कुछ था या ऐसा मानवता जब से स्टार्ट हुई है तब से ही बुद्ध धर्म धर्म चलता आ रहा है, पूरी दुनिया में?
देखें, बुद्ध धर्म जो है ना उसमें पूर्व बुद्धों का ज़िक्र आता है। पूर्व बुद्ध का नाम आपको मैंने बताया था ना पूर्व बुद्धों के बारे में?
हाँ, म- नहीं सर, इस बारे में नहीं हमारा बात हुआ था। अ, आपके स्ट्रीम में होगा मुझे देखना पड़ेगा।
अच्छा।
तो ये हाँ, मेरा बेसिकली सवाल ये था कि ये जो मतलब पहले बुद्ध मतलब जो अभी तक हमने पढ़ा है वो पहले बुद्ध क्या नाम था उनका? जो अपना घर छोड़ के बुद्ध धर्म को बुद्ध बन गए थे। सॉरी गौतम। हाँ, तो मतलब उनसे उनसे मतलब वो पहले आए तब से बुद्ध धर्म शुरू हुआ है या उसके पहले से ही बौद्ध धर्म चल रहा है?
कोई बात नहीं, शाक्यमुनि शाक्यमुनि बुद्ध। देखिए, उससे पहले से है। मैं आपको एक-एक करके साक्ष्य दिखाता हूँ कि बुद्ध धर्म जो है देखिए अगर जब आप जैन में जैनों के कितने गुरु हैं?
जी।
तीर्थंकर कितने हैं जैन लोगों के?
नहीं, मुझे ज़्यादा धर्म के बारे में उतना आइडिया नहीं है, मैं पढ़ा नहीं।
24 24 तीर्थंकर कहे जाते हैं।
24 हाँ, सुना 24 से 3 थार करा।
24 अच्छा, सिखिज़्म में कितने गुरु हैं?
9 या 10 गुरुओं का ज़िक्र है I think <chuckles> मुझे पता नहीं है।
10 गुरु का है, है ना? हाँ, 10 अब ये देखिए फाह्यान थे, 399 ईस्वी में आए थे भारत और जब ये भारत में आए ना तो ये बुद्धिस्ट के सारे प्लेस घूमने गए।
10 गुरु।
तो जब सारे प्लेस घूमने गए तो ये घूमते-घूमते जो पूर्व बुद्ध थे उसका भी देखे थे। 399 ईस्वी में आप देखिए, ये श्रावस्ती गए थे और श्रावस्ती होते हुए वहाँ चले गए और वहाँ पे उन्होंने क्या देखा? वहाँ पे उन्होंने देखा कि देवदत्त के अनुयायी यानी बुद्ध के जो भाई थे, बुद्धा के भाई देवदत्त थे, उनके अनुयायी के भी संघ हैं, वे पूर्व के 3 बुद्धों की पूजा करते हैं, केवल शाक्यमुनि की पूजा नहीं करते, यानी बुद्ध के साथ-साथ 3 और बुद्धों की पूजा करते थे। तो ये चौथी सदी में भी इन्होंने देखा, तो इनके मन में उठा कि चलो उनको भी देख आऊँ कौन से 3 बुद्ध थे। तो स्क्रीन पे आप देखिए कश्यप, ककुच्छंद और कनक मुनि के जन्म स्थान दिख रहा है आपको?
हाँ।
स्क्रीन पे। तो ये 3 पूर्व बुद्ध, बुद्ध से पहले के बुद्ध से पहले के 3 बुद्ध का क्योंकि बुद्धा के जो भाई थे, वो लोग इन 3 बुद्धों को मानते थे, यानी बुद्ध के पहले ये 3 बुद्ध ऑलरेडी थे।
दिख रहा।
28 बुद्धों का जिक्र आता है, लेकिन ये तीन बुद्ध का स्पेशल माना जाता था बुद्ध के घर में। उनके भाई मानते थे, उनके अनुयायी लोग तब भी मानते थे, चौथी पांचवी सदी तक भी उनके लोग मानते थे और इनके बने हुए थे। देखिए क्या लिखता है, नगर के पश्चिम 50 ली पर ट्वीड नामक एक गांव पड़ता है। यह कश्यप बुद्ध का जन्म स्थान माना जाता है। पिता पुत्र के दर्शन स्थान पर स्तूप बने हुए हैं। कश्यप बुद्ध की शरीर धातुओं पर एक विशाल धम्म स्तूप बना हुआ है। क्या लिखता है? कश्यप बुद्ध के शरीर धातुओं पर एक विशाल धम्म स्तूप बना है। ठीक है, कश्यप बुद्ध यानी पूर्व बुद्ध के विशाल स्तूप बना है, यानी बुद्धिज्म की परंपरा।
जी।
फिर श्रावस्ती में आगे जाते हैं तो ककुचंद बुद्ध के जन्म स्थान पर, परिनिर्वाण स्थान पर धम्म स्तूप बने थे। फिर नीचे देखिए कि कनक मुनि का जन्म स्थान है और वहां पे परिनिर्वाण पर स्तूप बने थे। तो अपनी आंखों से देखा किसने? फाहियान ने। ठीक है, फिर वेन सॉन्ग ने भी इसी चीज को देखा।
जी।
अब मैं आपको एक रिसर्च पेपर दिखाता हूँ। ये रिसर्च पेपर है नेपाल का। नेपाल का जो आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट है वो क्या कह रहा है इसके बारे में, वो मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि ये जगह जो है नेपाल साइड में भी पड़ती है, श्रावस्ती से आगे। तो नेपाल का आर्कियोलॉजी जो है वो एक्सकेवेशन हुआ है, वो क्या कहता है एक नज़र वो भी देख लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा कि बुद्धा के समय में। ये देखिए, archaeology of Buddhist site in Nepal Terai, कहाँ से? तो Kosh Prasad Acharya, chief archaeological officer, department of archaeology, Nepal. अब ये क्या कह रहा है इसको एक बार ध्यान से देखिए। ये आ जाइए कपिलवस्तु, महावना, ये रहा ये केशमवती गोथीवा। ये क्या कहता है? केशवती प्रेजेंट दे गोथीवा, आजकल गोथीवा कहते हैं, उस समय केशवती कहते थे। The Nirvana stupa site of Kakusandha Buddha, Kakusandha Buddha का निर्वाण स्थान था वो। Was first excavated by Major Weddell in 1898। अठारह सौ अंठानवे में मेजर वेडेल के द्वारा पहली बार वहां उत्खनन हुआ था। Which has been drawn and reported by PC Mukherjee. PC Mukherjee के द्वारा वो रिपोर्ट किया गया। A stupa closed by the stump of the Ashokan pillar was discovered. अब ध्यान से सुनिए इस चीज को, अ स्तूपा क्लोज, वहां सम्राट अशोक का एक स्तंभ था, उसी के नजदीक में एक स्तूपा मिला। और recently Nepalese Italian team of archaeologist, Nepal की और इटली की टीम, आपके तरफ से थोड़ी बैकग्राउंड आ रही है उसको आप म्यूट कर लीजिए। तो Nepali Italian team archaeologist was successful in bringing to light the mat और code impressed were datable to zero one one ninth century BC. अब ये देखिए आप यहाँ कमाल की बात कि वहां पे जब आर्कियोलॉजी नेपाल की इटली की टीम ने मिलके जब खुदाई की तो उनको Ninth century BC Kakusandha Buddha के वहां पे वो चीजें मिली, सबूत होने का प्रमाण मिला कि वहां पे नाइन्थ सेंचुरी बीसी तक का वो निर्माण काल हो सकता है। जो स्तूप मिला है उसके नीचे के जो लेयर थी वो नाइन्थ सेंचुरी बीसी तक का फाइंड आउट हुआ। कहता है the earliest material from the site, सबसे जो पुराना वहां मटेरियल था स्तूप का वो नाइन्थ सेंचुरी का था, यानी स्तूप सम्राट अशोक के समय में बना होगा, लेकिन उसके नीचे जो उस जगह पे स्थान रहा होगा जहां सम्राट अशोक ने जब बनवाया था चौरासी हजार स्तूप, फिर उन्होंने जब इस ककुचंद बुद्ध का भी रिनोवेट कराया होगा उस समय, तो उसके जो मटेरियल पुराने जो मटेरियल बचे होंगे वो नाइन्थ सेंचुरी बीसी के भी मिल रहे हैं वहां पे। अब कहता है this date was confirmed by the C fourteen analysis of charcoal sample. वहां पे एक चारकोल मिला जला हुआ लकड़ी, मतलब जैसे जलाया जाता है किसी को, जला के जब जमीन में गाड़ा जाता है तो जो चारकोल होगा वहां पे मिला, वहां पे स्तूप के नीचे चारकोल, उसकी कार्बन डेटिंग कराई गई, सी फोर्टीन कार्बन डेटिंग कराई गई और क्या मिला वहां पे, अमेरिका यूएसए से कराया गया था। तो कहता है charcoal sample one eleven above this layer whose result was eight fifteen seven eighty BC, यानी कि वो 815 से 780 बीसी के बीच का मिला। The stupa was built in the third century BC. अब तीसरी सेंचुरी में स्तूप बनाया गया था, सम्राट अशोक ने बनवाया था जब चौरासी हजार स्तूप बनवा रहे थे तब, लेकिन उसके नीचे का जो लेयर मिला जो वहां पे दफनाया गया था, रखा गया था, वो 815 780 बीसी मिला। कुछ लोग क्या कहते हैं यहाँ पे कि वहां ना जानवर का मिल गया, ये मिल गया, ठीक है। एक जगह जो है उस जगह पे क्या होता है कि एक आदमी को दफनाओगे तो वहां पे जानवर भी होगा, ये भी होगा, किसी के भी मिल सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। सवाल जानवर के हड्डी का नहीं है, सवाल ये है कि उस जानवर के हड्डी के नीचे का लेयर में चारकोल मिला है। वो जो हड्डी का लेयर जो बताए हैं जानवर का, ये ककुचंद बुद्ध की बात चल रही है, मैं बता दूं यहाँ क्लियर कर दूं, तो वो जानवर की हड्डी ऊपर के लेयर में मिली है, सबसे नीचे के लेयर में चारकोल मिला है जला हुआ। तो कुछ लोगों ने गलतफहमी भी ला दी कि जानवर को, अरे भाई जानवर को जला के नीचे कौन डालता है, जला के डालेगा तो हड्डी ऊपर रह जाएगी, या जला हुआ चीज नीचे के लेयर में कैसे चला जाएगा, 700-800 साल के अंतर के लेयर में कैसे चला जाएगा। तो ये जिनको भी गलतफहमी है वो उसको भी मैं दिखा दूंगा, उसका एक्सकवेशन का भी दिखा दूंगा, ये लोग समझ जाए अच्छी तरह से कि पूर्व बुद्धों का किस तरह से हुआ है और लोगों में क्या गलतफहमी ये बांटते हैं। तो the stupa was built in the third century BC and a pillar was erected by emperor Ashoka in the same century. और उसी समय सम्राट अशोक ने एक पिलर भी वहां पे लगवा दिया था ककुचंद बुद्ध के पास। The stupa was further rebuilt or enlarged at least two times anner at its first construction, यानी सम्राट अशोक से दो उसको बढ़ाया गया। तो ये देखिए नेपाल का आर्कियोलॉजी जो डिपार्टमेंट है वो Buddh se भी पहले मतलब ninth century BC, eight century BC तक में ककुचंद बुद्ध तक का एक्सकेवेशन करके ये चीज निकाल रहा है। समझ रहे हैं डॉट? कहाँ लोग बुद्ध सोच रहे हैं, बुद्ध से पहले पूर्व बुद्ध की यहाँ पे चर्चा आ रही है, उनके एक्सकेवेशन निकाल रहा है। अब मैं आपको एक और रिसर्च पेपर दिखाता हूं, क्योंकि भारत में बताइए जब इतने सारे मिल रहे हैं तो किसी ऋषि मुनि का क्यों नहीं मिला? एक ऋषि मुनि किसी का तो मिल जाता भाई। अगर भारत में कोई हिंदू उन्दू या कोई ब्राह्मणवादी वेद वेद किसी ऋषि मुनि बैठ के पता नहीं कौन उपनिषद क्या क्या अगर लिख रहे थे, ऐसा कोई था, उनके भी कुछ तो सबूत मिलते। यहाँ इतने पूर्व बुद्धों के सबूत मिल रहे हैं। अब ये दूसरा रिसर्च पेपर है, एक्सकवेशन एट गोतिहिवा, ये हैं जियोवनी वेर्दी, और इन्होंने जो एक्सकवेशन किया है इसमें इन्होंने और डिटेल्स में दिखाया है। ये देखिए, मैं दिखाता हूं आपको एक्सकवेशन का उनका एक सेक्ट जो सैंपल उन्होंने निकाला है, बड़े अच्छे से दिखाया है। ये देखिए, ये एक्सकवेशन किया है। यहाँ पे स्तूपा जो है इसके ठीक यहाँ बीच का ये पोर्शन है, यहाँ पे पिलर जो गड़ा हुआ है वो, ये सारा लेयर आप देख सकते हैं। एक एक लेयर को उन्होंने दिखाया है इसमें, कहाँ पे स्तूप था, कहाँ पे था। और ये जो कार्बन डेटिंग हुई है जिससे पता लगाया गया है कि वो क्यों एट्थ नाइन्थ सेंचुरी बीसी का है, उसका रिपोर्ट है ये। ये लेयर आप देखिए, सबसे पहले पीरियड ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी, ये बीसवीं सदी का है। इसके जस्ट मॉडर्न विलेज, आज के समय में जो विलेज है उसका ये लेयर है। उसके जस्ट नीचे ये क्या लिखा है, abdominant and non Buddhist occupation, यानी पिछले fourth fifth century AD onwards, यानी पांचवी छठी सदी के बाद से वहां पे उस चीज पर कब्जा करके कुछ चीजें लगानी जगानी जो भी शुरू किए होंगे, मतलब टिल डेट बीस उन्नीसवीं सदी तक, ये नहीं फोर्थ फिफ्थ के बाद, लेकिन उन्नीसवीं सदी तक कभी भी हो सकता है, तब के लेयर में गैर बुद्धिस्ट का यहाँ पे कब्जा या उनकी चीजें देखने को मिलती। लेकिन उसके नीचे जब खुदाई की गई फर्स्ट थर्ड सेंचुरी एडी, तो वहां पे ये देखिए स्तूपा मिलता है, इनलार्ज्ड ऑफ स्तूपा, यानी जो स्तूप था उसका बहुत बड़ा किया गया था, बहुत बड़ा बनाया गया था। उससे भी पहले लेयर में जाइए अर्ली स्तूपा, तो वो मिलता है आपका थर्ड से सेकेंड सेंचुरी बीसी, यानी कि सम्राट अशोका के समय में वो अर्ली स्तूपा है, सम्राट अशोक के द्वारा बनाया गया, उसको इनलार्ज किया गया पहली तीसरी सदी में, बाद में गैर लोगों का, गैर बुद्धिस्टों का कब्जा। अब उसके नीचे के पीरियड में जाएंगे एट्थ टू सेवेंथ सेंचुरी, तो इसमें तीन पोर्शन है। पहला यहाँ पे क्या मिलेगा, NBPW and animal bones, कुछ एनिमल के बोन्स भी यहाँ मिले। अब लोग क्या प्रचार फैलाते हैं कि ककुचंद बौद्ध है ना, वो वहां पे जानवर की हड्डी गड़ी है। अरे बेवकूफ व्यक्तियों, ध्यान से आप लोग पढ़ते नहीं हो। एनिमल बोन्स इसलिए मिल रहा है क्योंकि वो बहुत चौड़ा जगह है। स्तूप जो है छोटी सी जगह नहीं है, बहुत चौड़ा जगह है। तो हर जगह पे इतने सारे जीव जंतु रहते हैं, कोई जंतु कभी मरा होगा, रहा होगा तो उसका कभी पड़ा होगा वहाँ पे, उससे नहीं मतलब है। मतलब है कि उसके नीचे भी खुदाई हुई और उसके नीचे मिला है cold impressed ware and red ware, यानी कि कोल्ड इम्प्रेस्ड बर्तन और लाल बर्तन मृतभांड जो होते हैं वो उससे नीचे मिले हैं, बोन से भी नीचे, यानी उसके नीचे भी इंसान थे और उसके नीचे भी यहाँ देखिए चारकोल मिला है 800 बीसी, 800 बीसी का लकड़ी का जलाया हुआ, इंसान द्वारा जलाया हुआ लकड़ी के भी टुकड़े मिले हैं यहाँ पे। यानी कि ये चीज पता चलता है कि ये जो निर्माण कार्य हुआ था वो 800 बीसी, 900 जो 9 सेंचुरी बीसी हम जो बोल रहे हैं, 900 बीसी जो बोल रहे हैं, उस समय वहां पे था और सम्राट अशोक ने उसके ऊपर निर्माण कार्य कराया था। तो ये विदेशों की यूनिवर्सिटी जो है बुद्धा के ऊपर कितना खोज कर रही है, पूर्व बुद्धों के ऊपर खोज कर रही हैं, एक एक लेयर तक खोज दे रही हैं कि अगर कोई जला हुआ एक लकड़ी का एक चारकोल तक मिल रहा है उसको तक निकाल के खोज निकाल रही हैं। आई पता नहीं कौन से कहाँ पे गुरुकुल था, कहाँ पे इनके यज्ञ हवन कुंड होते थे, आज तक एक सिंगल सबूत नहीं मिला। क्यों डॉट, आपको क्या लगता है डॉट? आ, किसी भी ऋषि मुनि हम्म हम्म।
अ, अभी तक मैंने जितना आपको सुना है, जितना भी मैंने आज तक आपको सुना है और मैं खुद भी थोड़ा बहुत जो जानकारी इकट्ठा किया उसके हिसाब से तो ये पता चलता है कि हिंदू धर्म या सनातन का तो कोई आर्कियोलॉजिकल तो फैक्ट नहीं मिला है। और जैसा आप कह रहे कि गुरुकुल वगैरह या फिर ये जो कहते हैं कि नालंदा था, तो वो भी आपसे ही पता चलता है कि वो भी एक टाइम पे अ, बुद्ध के ही सब मतलब यूनिवर्सिटी वगैरह थे और फिर बाद में इन्होंने अपना नाम दे दिया। और फिर जब फैक्ट की बात आई तो ये कुछ एविडेंस पेश नहीं कर पा रहे, सिर्फ शास्त्रीय प्रमाण है।
हम्म, एविडेंस है नहीं ना इन पे। ये देख लीजिए ये किस तरह से खुदाई हुई है, सारे साइट ये लगे हुए हैं, किस तरह से खुदाई हुई है, एक एक सबूत यहाँ पे आप देख लीजिए कैसे खुदाई हुई, क्या साइट थी बड़े प्लेस पे।
हाँ, मैंने आपको बताया था इसके पहले वाले स्ट्रीम में कि मुझे साइंस को बहुत मतलब बचपन से ही बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था, इसलिए मैं जो एनि ये साइंस वाले चैनल आते थे ना, एनिमल प्लेनेट और ये डिस्कवरी वगैरह, ये सब मैं बचपन में बहुत ज़्यादा देखता था।
ये देखिए। हम्म।
तो मैंने आपको लास्ट टाइम बोला भी था ना, इंसानों और जानवरों में कोई फ़र्क नहीं है, बस एक बुद्धि का फ़र्क है।
हम्म हम्म।
तो वही सब देख के मैंने सीखा था कि अगर किसी धर्म को कोई मानता भी या नहीं भी मानता तो एक जानवरपना आदमी के अंदर होता है, उससे हट के जो इंसान बनता है वही एक इंसान कहने लायक है।
हम्म।
बाकी तो सब जानवर जैसे ही है, जो ताकतवर है वही राज करेगा।
इसीलिए मैं बोल क्योंकि मैंने अ, बौद्ध धर्म को यूट्यूब में सुनना शुरू किया, तो 2-4 लाइन तो ठीक पता चला, तीसरा-चौथा लाइन फिर पुनर्जवनम और ये सब आने लगा तो मैंने उसको बंद कर दिया। मैंने बोला कि आपसे आके पूछना पड़ेगा एक्चुअली मुझे बुद्ध धर्म के बारे में जो रियल मीनिंग जानना है तो कौन-सी बुक से पता चल सकता है क्योंकि यूट्यूब पे भी सब 90% से ज़्यादा तो फेक लोग ही बैठे हुए हैं, जो गलत प्रचार कर रहे हैं।
हुँ, हुँ। देखिए फेक गलत प्रचार कर रहे हैं और सब क्या करते हैं ना पिछले 400-500 सालों में जो स्क्रिप्चर लिखा है कागज़ पे उसी को गपोड़ते हैं, सोचते हैं यही सब चीज़ है। जबकि यहाँ पे हम लोग जो काम करते हैं, हम एक्सकेवेशन पे ना हमने बुद्ध को, सम्राट अशोक को एक्सकेवेशन से जाना है, स्क्रिप्चर से थोड़े जाना है। हमको तो हज़ार साल से अनपढ़ रखा गया था। हमको क्या पता है कि उनको कौन बदनाम करने के लिए लिख रहा है, कौन क्या करने के लिए लिख रहा है, अभी कौन बदनाम करने के लिए लिख रहा है। अच्छा सबसे तो बड़ी बात ये है कि जिस तरह से हम पर राम को, कृष्ण को, देवी-देवता को थोपा गया, ऋषि-मुनि को थोपा गया, भाई उनके एक सिंगल सबूत नहीं मिल रहे हैं और पूर्व बुद्धों तक के इतने गहरे-गहरे सबूत मिल रहे हैं। इतने गहरे सबूत पूर्व बुद्धों तक के मिल रहे हैं और उस पे कोई बात नहीं कर रहा भारत में। भारत में य- ये
और मुझे एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये लगती है कि दुनिया में अगर कोई भी सबसे पुराना धर्म है, तो अगर वो सबसे पुराना है तो उसके सबूत पूरे दुनिया में मिलने चाहिए।
हाँ, बोलिए। हुँ, हुँ।
और जितना मैंने बताया ना कि मैं डिस्कवरी चैनल बचपन से ही देखता हूँ, बहुत ज़्यादा छोटी उम्र से, तो मैं उसमें यही देखा हूँ कि कहीं भी खुदाई हो रहा है, बुद्ध भगवान की मूर्ति, कहीं भी खुदाई हो रहा है, बुद्ध भगवान की मूर्ति, कहीं भी खुदाई हो रहा है।
हुँ, हुँ।
तो मुझे लॉजिक ही नहीं समझ में आया कि अगर ये बुद्ध धर्म नया-नया है, तो इनकी मूर्तियाँ हर जगह क्यों मिल रही है लाखों साल पुरानी, हज़ारों साल पुरानी?
अ, एक एक और बात देखिए डॉट एक और बात देखिए, नेपाल को इन्होंने बनाया है हिंदू राष्ट्र, कहते हैं ना हिंदू राष्ट्र। नेपाल में खुदाई हो रही है तो वहाँ भी बुद्ध ही बुद्ध मिल रहे हैं।
हाँ।
इसका मतलब कि पहले हाँ, ये जो मैंने दिखाया ये अ, आज की डेट में नेपाल में पड़ता है ये।
हाँ।
अब ज़रा सोचिए कि उसको हिंदू राष्ट्र इन्होंने घोषित कर रखा है।
अच्छा।
अब तो हिंदू का क्यों नहीं सबूत मिल रहा वहाँ पे?
हुँ, हुँ।
वहाँ पे सारे सबूत जो मिल रहे हैं, वो बुद्धिस्ट के ही क्यों मिल रहे हैं?
हुँ।
भारत में खुदाई हो रहा है, बुद्धिस्ट के मिल रहे हैं, वहाँ खुदाई हो रहा है, बुद्धिस्ट के मिल रहे हैं। उसको भी हिंदू देश अ, इसको हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं। वो तो पहले बन गया ना, इनसे एडवांस है ना पहले, पहले बन गया, बन के खत्म हो गया, ब्राह्मण राष्ट्र बन गया है। अब देखिए यहाँ हिंदू राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र से फिर ब्राह्मण राष्ट्र बनाएँगे।
हुँ।
तो इसका मतलब कि पहले बुद्धिज़्म था ना दोनों जगह, तभी तो सबूत बुद्धिस्ट के मिल रहे हैं।
हुँ।
और ये इलाका जो है ना बॉर्डर पे है, श्रावस्ती जो है ना, श्रावस्ती भारत का इलाका है और नेपाल पहले भारत में था। सम्राट अशोक जब यहाँ पे निर्माण काल कर रहे थे, लोगों में बड़ा गलतफ़हमी हो जाता है। तो सम्राट अशोक जब यहाँ पे बनवा रहे थे, तब उन्होंने सम्राट अशोक के अंडर में आता था नेपाल, तब उन्होंने टैक्स माफ़ किया था, वह लिखा हुआ है वहाँ पे इंस्क्रिप्शन में। फिर क्या हुआ जैसे पाकिस्तान भारत से बँट गया, जैसे बांग्लादेश चला गया है पाकिस्तान से फिर उधर निकल गया, उसी तरह से नेपाल भी भारत से हट गया है जम्बूद्वीप से, तो ये हुआ, ये सब हम लोगों का था पूरा। तो ये चीज़ है। ठीक है डॉट फिर, ओके।
तो कोई बुक सजेस्ट करेंगे मुझे?
हाँ, मैं आपसे यही कहूँगा कि राजीव पटेल जी की और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह जी की किताब पढ़िए। इन दोनों लोगों की जितनी किताबें आपको मिल जाए, इन दोनों की किताबें आप पढ़िए।
कि
इससे आपको ना एक्चुअली में आर्कियोलॉजी के माध्यम से बुद्धिज़्म को जानने को मिलेगा। ये कथा-कहानी पढ़ के कोई भी आपको बहका सकता है, बरगला सकता है, कथा-कहानी बुद्धिज़्म नहीं है, बुद्धिस्ट नहीं है, वो हमारा इतिहास नहीं है।
कोई
हमारा इतिहास ज़मीनों से निकल रहा है, हम लोगों को उस माध्यम से जानना चाहिए। किताब का नाम हाँ, वैदिक युग का घालमेल।
2-3 बुक के नाम बता सकते हैं? हुँ।
भ्रम का पुलिंदा बाय राजीव पटेल, ये दोनों किताबें राजीव पटेल जी की हैं और 2-3 किताबें, 5-6 किताबें हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह की, जैसे खोए हुए Buddh की खोज।
हुँ। हुँ। ठीक है, चलेगा।
भारत का हाँ, भारत का प्राचीन इतिहास और सम्राट अशोक का नया इतिहास अ, बाय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह।
ऑनलाइन मिल जाएगा या फिर मुझे ऐसा जाके ढूँढना पड़ेगा बुक स्टोर पे?
मेरे ख़्याल मेरे ख़्याल से ऑनलाइन मिल जाना चाहिए, कुछ लोगों ने बताया है कि शायद अमेज़न पे मिल जाएगा।
चलेगा।
ठीक है? अ, नहीं तो हाँ, वैसे देख लीजिएगा आप या और भी कई सारे लोग हैं जो बेचते हैं, आप चेक कीजिएगा ऑनलाइन भी आपको दिख जाएगा, ऐसे चेक कीजिएगा तो। ठीक है फिर, okay dot.
Okay, thank you time देने के लिए।
हाँ जी, ओके।